हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. और आज मेरे पास है ये Helix Timex Metalfit 2.0। इसको हम एक budget smartwatch बोलेंगे because इसको आप 5000 रुपीस से नीचे अमेजॉन पे परचेज कर सकते हैं। और इस प्राइस पॉइंट पे कुछ ऐसा features ये ऑफर करता है जो कि इस बजट में बहुत कम smart watch में आपको देखने के लिए मिलता है। जैसे इसमें आपको Bluetooth Calling का फीचर मिल जाता है, Temperature Monitoring है, Heart Rate Monitoring है, SPO2 Monitoring है, स्ट्रेस मॉनिटरिंग है, Sleep Monitoring है, इसके अलावा Music Control, कैमरा कंट्रोल जैसा और भी बहुत सारा features है। कुछ ऐसा features है जो इस प्राइस पॉइंट पे आप इस वॉच में मिस भी करेंगे, जैसे बिल्ट इन जीपीएस आपको नहीं मिलता है, बिल्ट इन एलेक्सा आपको नहीं मिलता है, बट वॉइस असिस्टेंट से रिलेटेड कुछ ऐसा फीचर है जो इसी वीडियो में हम आपको आगे दिखाएंगे। बेसिकली इस वीडियो में हम Helix Timex Metalfit 2.0 का एंड्रॉयड फ़ोन के साथ किस तरीके से आपको सेटअप करना है, वॉच का इंटरफेस कैसा है, किस तरीके से आप इस smart watch को यूज़ कर सकते हैं, वो सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। बट उससे पहले हम आपको बता दें कि इसका Unboxing जो ऑलरेडी हम एक शॉर्ट्स के थ्रू आपके साथ शेयर कर दिए थे, बट बॉक्स में जो है ना आपको इस तरीके का एक क्यूआर कोड मिल जाता है जिसकी मदद से आप Helix smart app play store या फिर ऐप स्टोर से डाउनलोड करके उसके साथ यूज़ कर सकते हैं। एक क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाता है, एक इस तरीके का type A two circular magnetic charging dock मिल जाता है। और हम जो Helix Timex Metalfit 2.0 order किए थे ब्लू कलर में, ये थ्री ट्रिपल नाइन में हम अमेजोन से ऑर्डर किए थे, ब्लू, ब्लैक, इसके अलावा मेटल बेल्ट के साथ भी आपको कुछ ऑप्शंस मिलता है, वो आप देख सकते हैं। सबका प्राइस अलग अलग है, लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं जहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। अब स्टार्ट करते हैं इसका सेटअप और दिखाते हैं किस तरीके का इसका इंटरफेस है, क्या क्या आपको इसमें features मिलता है और किस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, सेटअप स्टार्ट करें उससे पहले इस smart watch का फिजिकल ओवरव्यू हम आपके साथ शेयर कर देते हैं और मेरा क्या ओपिनियन है। पूरा जो बिल्ड क्वालिटी है वो प्लास्टिक बिल्ड में आपको देखने के लिए मिलता है और जो क्वालिटी है वो देखने से आपको बहुत ही चीप क्वालिटी का फील होगा। इसके अलावा ये Bluetooth Calling को सपोर्ट करता है, तो यहाँ पे आपको स्पीकर वेंट देखने के लिए मिल जाता है और इस साइड आपको माइक के लिए होल दिया गया है। यहाँ पे हेलिक्स का ब्रांडिंग है पीछे साइड में और ये आपके बॉडी टेम्परेचर को मेजर कर सकता है, तो यहाँ पे टेम्परेचर सेंसर है, हार्ट रेट सेंसर है, SpO2 सेंसर है। उसके बाद यहाँ पे आपको चार्जिंग पिन देखने के लिए मिल जाता है। जो स्ट्रैप का क्वालिटी है वो सिलिकॉन मटेरियल का बना हुआ है और आप इजीली जो है इस पिन के मदद से आप इस स्ट्रैप को जो है निकाल सकते हैं और कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे दो बटन है, एक बटन आपको वॉच पे देखने के लिए मिल जाता है और एक बटन वीडियो के नीचे है सब्सक्राइब का, जिसको प्रेस करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फ्रंट में जो डिस्प्ले है वो 1.5 इंच का एक HD IPS display है और इसके ऊपर जो ग्लास यूज़ किया गया है, कौन सा प्रोटेक्शन है ये नहीं बताया गया है, बट ग्लास के ऊपर जो ओलियोफोबिक कोटिंग है I think वो मिसिंग है। बहुत ज़्यादा फिंगरप्रिंट स्मजेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पे नीचे में हेलिक्स का ब्रांडिंग आपको दिख जाएगा। अब सेटअप प्रोसेस स्टार्ट करते हैं और सेटअप प्रोसेस के लिए आपको इसको टर्न ऑन करना पड़ेगा। और मेरे कंडीशन में जब हम इसको बॉक्स से निकाले थे ना, ये ऑफ कंडीशन में था, तो आपको इसको जो चार्जर है उससे कनेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे आपको हेलिक्स का ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाएगा और आपका वॉच जो है वो टर्न ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली। हम इसको फुल चार्ज ऑलरेडी कर लिए हैं। अब यहाँ पे आपको प्ले स्टोर से जो है ना हेलिक्स स्मार्ट ऐप को डाउनलोड कर लेना है। 29 MB का ये ऐप है, आप चाहें तो इस तरीके का क्यूआर कोड का एक स्टिकर आपको मिल जाता है इसकी मदद से, या फिर बॉक्स पे भी आपको क्यूआर कोड मिलता है। इसकी मदद से जो है ना आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। हम फटाफट से इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐप जो है इंस्टॉल हो गया। सिंपली हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो है ना कुछ ऑप्टिमाइजेशन, बैटरी ऑप्टिमाइजेशन से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स देखने के लिए मिलेगा। आप सिंपली इसको बैक कर लीजिएगा। हेलिक्स स्मार्ट ऐप का आपको फर्स्ट स्क्रीन, वेलकम स्क्रीन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आप इसको स्किप कीजिएगा। अपना फ़ोन नंबर आपको एंटर करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको जो प्राइवेसी पॉलिसी है इसको टिक करना पड़ेगा और उसके बाद एक ओटीपी आपके फ़ोन नंबर पे आएगा, उसको आपको एंटर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ओटीपी एंटर करने के बाद आपको जो है ना तीन ऑप्शन मिलता है साइन इन करने का। या तो आप फेसबुक के थ्रू कर सकते हैं, गूगल के थ्रू कर सकते हैं, या फिर आपको मैनुअल साइन अप का भी ऑप्शन मिलता है। हम यहाँ पे गूगल के थ्रू कर लेते हैं। टैप करने पे आपको जो इस तरीके का पॉपअप मिल जाएगा। जो भी गूगल अकाउंट आप यूज़ कर रहे हैं अपने एंड्रॉइड फ़ोन पे, उसके ऊपर आप टैप कर दीजिएगा और उसके थ्रू आपका जो है नेम यहाँ पे आ जाएगा, ईमेल एड्रेस आ जाएगा। आप चाहें तो नेम को यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपका नेम आ जाएगा, ईमेल एड्रेस आ जाएगा, आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। उसके बाद आपको अपना जेंडर जो है वो सेलेक्ट करके सबमिट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ, हाइट और वेट दे देना है। डेट ऑफ बर्थ ऑप्शनल है, हाइट वेट आप यहाँ पे दे सकते हैं जो भी आप लास्ट मेजर करके रखे हुए हैं। सारा कुछ एंटर करने के बाद आप यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा और उसके बाद आपको इस तरीके का welcome screen Helix smart app का देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आप ऐड मैनुअली पे टैप करेंगे और उसके बाद हो सकता है कि आपको Bluetooth ऑन करना पड़े और अगर आप पहले से ऑन करके रखे हैं तो डायरेक्टली आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप Helix Metalfit 2.0 सेलेक्ट कर लीजिएगा या जो भी आप smart watch यूज कर रहे हैं अगर हेलिक्स का तो वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लिए और उसके बाद यहाँ पे Bluetooth में जो है मेरा smart watch शो कर रहा है, इसके ऊपर हम टैप करेंगे और यहाँ पे हमको वॉच पे पेयरिंग रिक्वेस्ट आ गया। यहाँ पे जस्ट हम इसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे टैप कर देते हैं और यहाँ पे आपको जो है अपना स्टेप्स गोल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जो है home interface Helix smart app का देखने के लिए मिल जाएगा। और होम पेज पे जो है ना यहाँ पे आपका स्टेप शो करेगा, sleep data, stress data, SpO2, यहाँ पे आपका बॉडी टेम्परेचर और हार्ट रेट शो करेगा। इसके अलावा यहीं पे आपको एक्टिविटी का कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाता है। मे बी जो भी आप एक्टिविटी करेंगे वो सब कुछ यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे आप जो है ना कुछ कस्टम मोड्स भी अपने अकॉर्डिंग क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको जो है नीचे वाइटल्स का एक टैब मिलता है। वाइटल्स के टैब में स्टेप्स है, हार्ट रेट है, टेम्परेचर है, SpO2 है, स्लीप है, BMI है। और इसके अलावा आप स्टेप्स का जो भी डिटेल डेटा है वो देख सकते हैं, हार्ट रेट देख सकते हैं, फिर स्लीप का detail data, temperature, SpO2, stress और सब डिटेल्ड आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बडीज वाला जो सेक्शन है इसमें मे भी आप अपना फ्रेंड्स को ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको रैंकिंग का एक सेक्शन देखने के लिए मिलता है। जब भी आप कोई अपना गोल कंप्लीट कर लेते हैं ना तो आपको कुछ बैजेस देखने के लिए मिलेगा जो कि आपको ज़्यादा इंकरेज करेगा फिटनेस के लिए। और यहाँ पे आपको मोर का टैब देखने के लिए मिलता है जहाँ पे सारा सेटिंग आपको देखने के लिए मिल जाता है। हम फटाफट से आपको एक ओवरव्यू दे देते हैं, बाकी आप एक्सप्लोर कीजिएगा, कुछ डाउट होगा आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। सबसे पहले यहाँ पे है my profile section. My profile section में अगर हम आते हैं तो यहाँ पे आपका नेम शो कर रहा है, ईमेल एड्रेस, आपका contact number, gender, date of birth, आपका हाइट और वेट यहाँ पे शो कर रहा है। आप अगर चेंज करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम लोग वॉच फेस में जाते हैं तो यहाँ पे आपको टोटल 50 वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाता है ऐप में। ये पूरा लोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट लोड होने के बाद आप देख पाएंगे कि यहाँ पे फिफ्टी वॉच फेसेस है।
कोई भी कस्टम वॉच फेस का ऑप्शन नहीं है। किसी भी वॉच फेस को अगर आपको यूज़ करना है जस्ट आप उसको ऊपर टैप करेंगे और यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो वो डाउनलोड होगा और आपके वॉच के साथ कुछ इस तरीके से सिंक होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। और थोड़ा सा टाइम लगेगा अपडेट होने में और उसके बाद आपका वॉच फेस जो है वो अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नया वॉच फेस जो है वो अप्लाई हो गया, सक्सेसफुली अप्लाइड। तो इस तरीके से आप वॉच फेस चेंज कर सकते हैं। Bluetooth Calling का आपको इसमें फीचर मिल जाता है। यहाँ पे आप सिंक कर सकते हैं कॉन्टैक्ट को, टैप करेंगे, यहाँ पे आप प्लस के आइकन पे टैप करेंगे, अलाउ करना होगा आपको, कॉन्टैक्ट का एक्सेस देना होगा, सारा कॉन्टैक्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जिस कॉन्टैक्ट को आप वॉच के साथ सिंक करना चाहते हैं ना, जस्ट उसको यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और सिंक के ऑप्शन पे टैप कर दीजिएगा और वही कॉन्टैक्ट जो है आपको आपके वॉच में भी देखने के लिए मिल जाएगा। फिलहाल हम कोई कॉन्टैक्ट जो है वो सिंक नहीं कर रहे हैं, आप चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट मिलता है सीडेंटरी रिमाइंडर। किसी भी एक प्लेस पे आप जब कंटिन्यूसली बैठे रहते हैं ना, तो आपको 60 मिनट के इंटरवल पे एक सीडेंटरी रिमाइंडर मिलता है, जो कि आपको बताएगा कि आपको थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेना चाहिए, थोड़ा सा वर्कआउट कर लेना चाहिए, क्विक वर्कआउट। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है वाइब्रेशन अलार्म। तो यहाँ पे आप अलार्म जो है वो सेट कर सकते हैं और वॉच के थ्रू जो है ना अलार्म सेट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, वो भी हम आपको आगे दिखाएंगे। फिर यहाँ पे शेड्यूल है, आप कोई शेड्यूल अगर अपना रिमाइंडर क्रिएट करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं ऐप के थ्रू। फिर यहाँ पे सेटिंग में आपको स्टेप गोल देखने के लिए मिलता है, जो कि हम स्टार्टिंग में ही दिखाए टेन थाउजेंड। स्लीप गोल जो है वो आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फिर वॉच के सेटिंग में जाते हैं तो लेफ्ट रिस्ट में अगर आप पहनते हैं तो आप इसको इनेबल कर दीजिएगा, अगर आप राइट रिस्ट में पहनते हैं तो आप इसको डिसेबल कर दीजिएगा। तो हम लेफ्ट रिस्ट में पहनते हैं इसलिए हम इसको इनेबल रखें हैं। डिस्टेंस यूनिट जो है वो आप चेंज कर सकते हैं। टाइम फॉर्मेट चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, टेम्परेचर यूनिट, और ये जो टेम्परेचर यूनिट है ये आपके ऐप में जो टेम्परेचर यूनिट शो करेगा उसका सेटिंग है, ना कि वॉच में। वॉच में डिग्री सेल्सियस में ही शो करता है। फिर यहाँ पे नोटिफिकेशन का सेटिंग है, तो इसमें आप कॉल का नोटिफिकेशन जो है उसको इनेबल कर सकते हैं और इसके लिए आपको फ़ोन कॉल्स का, फिर फ़ोन कॉल लॉग का परमिशन देना पड़ेगा। और यहाँ पे आके आपको हेलिक्स स्मार्ट ऐप को नोटिफिकेशन एक्सेस को जो है ना अलाउ करना पड़ेगा, तब जाके जो है कॉल्स का और ऐप का नोटिफिकेशन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको एसएमएस नोटिफिकेशन का परमिशन देना पड़ेगा। अगर आप ऐप का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो आपको ऐप नोटिफिकेशन इनेबल करना पड़ेगा। और यहाँ पे बहुत ही लिमिटेड ऐप का ही नोटिफिकेशन जो है आप अपने वॉच पे ले सकते हैं। WhatsApp, Twitter, Instagram, Telegram, Gmail, ये कुछ ऐप्स है जिनका नोटिफिकेशन आपको आपके वॉच पे मिलेगा। मे भी हो सकता है कि कुछ और ऐप्स का भी आपको ऑप्शन देखने के लिए मिले, बिकॉज ये पांचों ऐप्स जो है ना मेरे फ़ोन में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, तो इसीलिए ये पांचों ऑप्शन यहाँ पे शो कर रहा है। बट इसके अलावा भी बहुत सारा ऐप है जो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे आपको जो है ना बहुत ही लिमिटेड ऐप्स का ही नोटिफिकेशन जो है आप इस वॉच पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है, जिस ऐप का नोटिफिकेशन चाहिए आप उसको इनेबल कर सकते हैं और उसका नोटिफिकेशन आपको वॉच पे मिल जाएगा और आपको यहाँ पे सेव करना होगा। इसके बाद यहाँ से हम लोग बैक आते हैं। फिर यहाँ पे आपको वॉच सेटिंग के नीचे मिलता है ऑटो Heart Rate ट्रैकर। तो यहाँ पे आप Heart Rate Tracking का जो इंटरवल है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब कि एवरी फाइव मिनट पे आपका वॉच जो है आपका हार्ट रेट ट्रैक करेगा, every ten minute, every fifteen minute, every thirty या एवरी सिक्सटी मिनट। जितना इंटरवल ज़्यादा रहेगा बैटरी उतना कम ड्रेन होगा, जितना इंटरवल कम रहेगा बैटरी उतना ज़्यादा ड्रेन होगा। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा।
इसके बाद है ऑटो टेम्परेचर ट्रैकर, तो वही सेम इंटरवल आप यहाँ पे भी सेट कर सकते हैं बॉडी टेम्परेचर मेजरमेंट के लिए। इसके बाद यहाँ पे आपको डिस्कनेक्ट वॉच का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, तो अभी फिलहाल नहीं डिस्कनेक्ट करना है। सिंक कॉन्टैक्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, वही ऑप्शन है, प्लस पे टैप करके आप अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट लिस्ट के जितने भी कॉन्टैक्ट को सिंक करना चाहते हैं वॉच के साथ वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आपको पूरा सेटिंग जो है वो बता चुके हैं। बैक आते हैं, फिर सेटिंग के नीचे आपको मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब, तो आप डू नॉट डिस्टर्ब जो है वॉच के लिए यहाँ से इनेबल कर सकते हैं ऐप से। फिर अबाउट योर डिवाइस है, इसके ऊपर टैप करेंगे तो आपका जो भी वॉच है उसका सीरियल नंबर, ऐप वर्जन, वो सब आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आप गूगल फिट के थ्रू जो है ना इसको लिंक कर सकते हैं, तो वो आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पे आपको हेल्प एंड फीडबैक है और अबाउट अस है, जो कि उतना कुछ काम का नहीं है। तो बहुत ही लिमिटेड सेटिंग देखने के लिए मिलता है। SPO2 से रिलेटेड कोई सेटिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है। SPO2 आप मैनुअली अपने वॉच से मेजर कर सकते हैं, बट SPO2 का इंटरवल सेलेक्ट करने का ऑप्शन और भी बहुत सारा सेटिंग्स आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है। बहुत ही लिमिटेड ऐप्स का नोटिफिकेशन आप एक्सेस कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ आपको ये हेलिक्स मेटल फिट ऐप में या हेलिक्स स्मार्ट ऐप में जो भी सेटिंग्स देखने के लिए मिलता है वो हम आपको यहाँ पे दिखा दिए। तो फ्रेंड्स अब हम लोग देख लेते हैं कि वॉच का इंटरफेस कैसा है। तो यहाँ पे आपको वॉच फेस जो देखने के लिए मिलता है, इसके ऊपर अगर आप लॉन्ग टैप करते हैं ना तो बिल्ट इन यहाँ पे पांच वॉच फेस है जो आप यूज़ कर सकते हैं और लाइव वॉच फेस भी आपको देखने के लिए मिल जाता है, तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। और वॉच फेस किस तरीके से चेंज करना है हेलिक्स स्मार्ट ऐप में वो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। वॉच फेस पे अगर आप स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे एक क्विक पैनल या कंट्रोल सेंटर मिलता है, जिसमें सबसे पहला तो यहाँ पे पावर ऑफ करने का आइकन है, तो पावर ऑफ कर सकते हैं यहाँ से आप डायरेक्टली स्वाइप राइट करके आप बैक जा सकते हैं। उसके बाद जो दूसरा आइकन मिलता है वो है Bluetooth Calling को कनेक्ट करने के लिए। अब यहाँ पे हम लोग smart watch जो है वो हेलिक्स स्मार्ट ऐप के थ्रू कनेक्ट कर लिए हैं, बट इस smart watch के अंदर एक स्पीकर है, एक माइक है, आप समझ लीजिए कि एक ईयरफोन है जिसको आपको Bluetooth के थ्रू अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि जो दूसरा वाला सिंबल है एक जिस पे आपको कॉल का या डायलर का आइकन बनाया हुआ है, जस्ट इसके ऊपर आपको टैप करना है, इसको इनेबल करना है और उसके बाद आपको अपने फ़ोन के Bluetooth सेटिंग में आ जाना है और यहाँ पे अवेलेबल डिवाइसेस में आपको बी टी थ्री पॉइंट ज़ीरो देखने के लिए मिल जाएगा। इसके ऊपर आपको टैप करना है और इसको पेयर करना है। इसके बाद जो है ना आप अपने smart watch से कॉल जो है वो पिकअप कर सकते हैं, कॉल को आंसर कर सकते हैं। अब जो कॉल आएगा तो रिसीवर एंड पे जो पर्सन है उसका साउंड आपको इस स्पीकर से आएगा और आपका साउंड जो है वो इस माइक के थ्रू रिसीवर एंड पे जो है उसके पास चला जाएगा। तो इस तरीके से आप इस तरीके से आप इस आइकन से जो है ना इनेबल करेंगे Bluetooth को और उसके बाद कनेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे वाइब्रेशन को इनेबल और डिसेबल करने का आपको आइकन देखने के लिए मिल जाता है। फिर डीएनडी ऑन ऑफ कर सकते हैं। अगर आपको स्क्रीन ऑफ करना है तो आप इस बटन की मदद से जो है स्क्रीन ऑफ कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको सेटिंग का आइकन मिलता है, जिसमें सबसे पहले यहाँ पे आपको ब्राइटनेस कंट्रोल करने का ऑप्शन मिल जाता है। एडिक्वेट ब्राइट है, ज़्यादा ब्राइट तो नहीं बोलेंगे बट एडिक्वेट ब्राइट है। फिर डाउनलोड ऐप करने के लिए यहाँ पे क्यू आर कोड है, जिसके मदद से आप हेलिक्स स्मार्ट ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर यहाँ पे सिस्टम मेन्यू है, टैप करके आप रिबूट कर सकते हैं, पावर ऑफ कर सकते हैं और फैक्ट्री रीसेट अगर आपको करना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं।
इसके बाद फिर से हम लोग बैक आते हैं, फिर यहाँ पे अबाउट में जाएंगे तो सारा डिटेल्स है वॉच का। तो इतना ही सारा कुछ आपको सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है। नीचे यहाँ पे आपको कनेक्शन शो कर रहा है और जब ये डिसेबल्ड रहता है उस कंडीशन में आप जो है ना कॉलिंग जो है अपने वॉच से नहीं ले पाएंगे। इसको आपको टैप करना होगा, इनेबल करना होगा और जब ये इनेबल रहेगा ना उसी समय आपको Bluetooth Calling फीचर आप यूज़ कर पाएंगे। अब इसको हम स्वाइप अप करते हैं और अब अगर आप वॉच फेस के ऊपर स्वाइप अप करते हैं ना तो यहाँ पे आप अपना नोटिफिकेशंस जो है वो देख सकते हैं। और वॉच फेस के ऊपर अगर आप स्वाइप राइट करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ और डेटा जो है वो शो करता है, जैसे कॉन्टैक्ट कौन कौन सा है, फिर Music Control यहाँ पे मिलता है, स्टेप्स मिलता है, हार्ट रेट है, SPO2 का डेटा है और कुछ क्विक एक्सेस आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। फिर यहाँ पे अगर हम स्वाइप लेफ्ट करते हैं तो यहाँ पे स्टेप्स और जो मेरा एक्टिविटी है वो यहाँ पे शो कर रहा है। एक्टिविटी के बाद आपको यहाँ पे Heart Rate Tracking देखने के लिए मिल जाता है। जैसे ही आप अपने वॉच को अपने रिस्ट पे लेके आएंगे ना, हार्ट रेट जो है ये मेजर करने लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर हम इसको ऐसे ब्लैंक स्पेस में रखते हैं तो ये बोलता है कि please wear the watch properly. तो यहाँ पे सेंसर ओके है। फिर यहाँ पे स्ट्रेस मॉनिटर आपको मिल जाता है। फिर यहाँ पे आपको Music Control देखने के लिए मिल जाता है। अब अगर हम बात करते हैं मेन्यू का, तो यहाँ पे अगर आप इस बटन को प्रेस करते हैं तो आप यहाँ पे मेन्यू ओपन कर सकते हैं। सबसे पहला एक्टिविटीज़ है जिसमें आपको 20 Sports Mode देखने के लिए मिल जाता है। बहुत सारा है, yoga, football, badminton, boxing, skipping, golf और भी बहुत है, वो आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका एक्टिविटी का रिकॉर्ड आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे हार्ट रेट जो है वो आप मॉनिटर कर सकते हैं। स्ट्रेस मॉनिटर या स्ट्रेस मॉनिटर का डेटा आप देख सकते हैं। SPO2 Monitoring का आपको ऑप्शन मिल जाता है। जब अपने वॉच को रिस्ट पे पहनेंगे तभी ये SPO2 monitor करता है। और अगर हम ब्लैंक स्पेस में SPO2 monitor करने का कोशिश करते हैं तो यहाँ पे फेल्ड जो है वो लिखा हुआ आ जाता है। तो मतलब सेंसर प्रॉपरली वर्क कर रहा है। बाकी अगर आप चाहेंगे कि सेंसर का हम थोड़ा सा और अच्छे से टेस्ट करें तो आप बताइएगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो है ना टेम्परेचर देखने के लिए मिल जाता है। तो टेम्परेचर सेंसर है, आप अपना बॉडी टेम्परेचर जो है वो इसकी मदद से मेजर कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको स्लीप डेटा जो है वो डिटेल में देखने के लिए मिल जाएगा, लाइट स्लीप, डीप स्लीप। और फिलहाल हम इसको टेस्ट नहीं किए हैं तो रिव्यू जो है वो हम अलग से शेयर कर देंगे। फिर यहाँ पे आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो है वो कर सकते हैं। फिर डायलर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, जिसकी मदद से आप डायरेक्टली जो है ना इस डायल पैड की मदद से डायरेक्टली आप अपने वॉच से कॉल कनेक्ट भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे फ़ोन बुक है, जो भी कॉन्टैक्ट आप सिंक करेंगे हेलिक्स स्मार्ट ऐप में जाके अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में से वॉच के साथ, वो कॉन्टैक्ट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। वो हम आपको ऑलरेडी वीडियो के स्टार्टिंग में दिखा चुके हैं। फिर यहाँ पे अलार्म शो करेगा। अलार्म आप वॉच से सेट नहीं कर सकते। अलार्म अगर आपको सेट करना है तो आपको हेलिक्स स्मार्ट ऐप का यूज़ करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइमर देखने के लिए मिल जाता है, तो टाइमर यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। स्टॉप वॉच है। फिर कैमरा कंट्रोल है। कैमरा कंट्रोल हमको बिल्कुल यूजलेस लगा बिकॉज जो आपके फ़ोन का डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप है ना उसको आप अपने वॉच से कंट्रोल नहीं कर सकते। अगर आप कैमरा पे टैप करते हैं ना तो इसमें अलग से ही एक हेलिक्स स्मार्ट ऐप का कैमरा ओपन हो जाता है और आप इसी के वीडियो और फोटो को अपने वॉच से कंट्रोल कर सकते हैं। जो डिफ़ॉल्ट कैमरा ऐप है आप उसको जो है कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको फाइंड फ़ोन का ऑप्शन मिलता है। इसके ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो इस तरीके से आप फ़ोन को रिंग करके आप अपने फ़ोन को फाइंड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे शेड्यूल है, तो कुछ रिमाइंडर अगर आप सेट किए हैं तो वो यहाँ पे आपको दिखेगा, बट रिमाइंडर आप वॉच से सेट नहीं कर सकते, उसको सेट करने के लिए आपको हेलिक्स स्मार्ट ऐप से ही करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपको वॉइस असिस्टेंट देखने के लिए मिलता है, बट ये जो वॉइस असिस्टेंट है ये वॉच में नहीं है, आपके फ़ोन में जो भी वॉइस असिस्टेंट होगा उसको आप अपने वॉच से इनेबल कर सकते हैं। जैसे एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करें तो गूगल असिस्टेंट को, और अगर आप एप्पल यूज़ कर रहे हैं तो सीरी को जो है ना आप अपने वॉच से इनेबल कर सकते हैं, और कमांड जो है आप अपने फ़ोन के माइक के थ्रू दे सकते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे वॉइस असिस्टेंट पे टैप करते हैं उसके बाद हमको इस तरीके का आइकन दिख जाएगा। यहाँ पे अगर हम टैप करेंगे ना तो असिस्टेंट जो है मेरे फ़ोन पे इनेबल हो जाता है और कमांड जो है अपने वॉच से डायरेक्टली दे सकते हैं। फिर यहाँ पे Music Control है, तो आप Music Control जो है वो कर सकते हैं, हम इसको टेस्ट कर चुके हैं। फिर यहाँ पे सेटिंग का बात करें तो सेटिंग हम आपको ऑलरेडी वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिए थे जब हम इसके क्विक पैनल से यहाँ पे जो सेटिंग है उसको डिस्कस कर रहे थे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से ट्विटर का नोटिफिकेशन जो है आ गया, तो इस तरीके से नोटिफिकेशन आता है। और अगर आप बाद में नोटिफिकेशन चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका जो है सारा नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलता है। और अगर आप किसी नोटिफिकेशन को डिटेल में देखना चाहते हैं तो इसके ऊपर हम टैप करेंगे और जो नोटिफिकेशन में जो टेक्स्ट का डिटेल्स है आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा, मतलब ऑलमोस्ट कंप्लीट नोटिफिकेशन जो है ना यहाँ पे आप अपने वॉच से एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा आपको इसमें रेज टू वेक का फीचर मिल जाता है, बट स्क्रीन ऑफ टाइम को जो है आप चेंज नहीं कर सकते, जो इसमें बाय डिफॉल्ट है वही आपको देखने के लिए मिलता है। कनेक्टेड फोन पे जब कोई कॉल आता है ना तो इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन आपके वॉच पे देखने के लिए मिल जाएगा और जो रिंगटोन है ना वो आपके वॉच के स्पीकर के थ्रू भी यहाँ पे प्ले होगा। यहाँ पे आप कॉल कट कर सकते हैं, कॉल को आप डायरेक्टली जो है आप अपने smart watch से रिसीव कर सकते हैं। ग्रीन बटन पे अगर हम यहाँ पे टैप करते हैं तो कॉल जो है वो रिसीव हो जाएगा और यहाँ से आपको म्यूट और अनम्यूट करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, कॉल को कट करने का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, आप चाहें तो फ़ोन के ईयरपीस पे स्विच कर सकते हैं, इस पर टैप करके। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन शो कर रहा है। अब इसी पे ऊपर आप फिर से टैप करेंगे तो यहाँ पे वापस से बी टी 3.0 शो कर रहा है, मतलब कि आपके smart watch का जो स्पीकर और माइक है वो अब यूज़ होगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको वॉल्यूम को डिक्रीज और इंक्रीज करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। आप यहाँ से कॉल कट कर सकते हैं और कॉल एंडेड वाला जो सेशन है आपको वो दिखाई यहाँ पे दे जाएगा। इसके अलावा आप अपने smart watch से डायरेक्टली अगर किसी को कॉल लगाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, मैनुअली नंबर लगा के भी, या फिर अगर आप कॉन्टैक्ट सिंक किए हैं तो कॉन्टैक्ट के थ्रू भी आप डायरेक्टली कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि मेन्यू में जाना है और यहाँ पे आपको जो है ना डायलर देखने के लिए मिलता है, डायलर पे आप टैप करेंगे और यहाँ पे मैनुअली आप कोई भी नंबर एंटर करेंगे और उसके बाद नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको डायल का बटन मिलता है, डायल कर देंगे और कॉल जो है वो कनेक्ट हो जाएगा, आपके फ़ोन पे भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा और रिसीवर एंड पे जो कॉल है उसको कॉल भी लग जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वॉच पे दिखा रहा है जो मेरे दूसरे फ़ोन से कनेक्टेड है, तो इसको हम यहाँ से कट कर देते हैं। इसके अलावा अगर आप कॉन्टैक्ट को सिंक किए हैं तो वो आपको फ़ोन बुक में देखने के लिए मिल जाएगा। फिलहाल हम कोई कॉन्टैक्ट सिंक नहीं किए हैं, सिंक किए रहेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका फ़ोन का कॉन्टैक्ट आप सिंक किए वो शो करेगा, उसके ऊपर आप टैप करके उसको कॉल कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं Music Control का, अगर आपके फ़ोन पे कोई म्यूजिक प्ले हो रहा है ना तो आप अपने वॉच फेस के ऊपर स्वाइप राइट कीजिएगा, यहाँ पे आपको एक क्विक Music Control देखने के लिए मिल जाता है जिसकी मदद से आप म्यूजिक को प्ले पॉज कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉज हो गया और इसके ऊपर टैप करने पे म्यूज़िक जो है वो प्ले हो गया। यहाँ पे सिंबल चेंज नहीं होता है। इसके अलावा आप चाहें तो यहाँ से नेक्स्ट ट्रैक पे भी जा सकते हैं और प्रीवियस ट्रैक पे भी जा सकते हैं। इसके अलावा आपको एक और Music Control देखने के लिए मिल जाता है, ये वाला। तो यहाँ पे अगर आप प्ले पॉज करना चाहें तो यहाँ से भी आप प्ले पॉज कर सकते हैं, नेक्स्ट प्रीवियस ट्रैक पे जा सकते हैं। बट यहाँ से आपको वॉल्यूम कंट्रोल का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आप वॉल्यूम को इंक्रीज और डिक्रीज भी कर सकते हैं यहाँ से। सो फ्रेंड्स, अगर हम फाइनल कंक्लूजन का बात करें Helix Metalfit 2.0 के बारे में, तो ज़्यादा कुछ हम अभी नहीं बोल सकते बिकॉज इसको यूज़ करते हुए हमको एक भी दिन ठीक से हुआ नहीं है। बट यहाँ पे हम ये बोलना चाहेंगे कि अगर आपको 5000 से नीचे एक smart watch चाहिए Bluetooth Calling फंक्शन के साथ, तो आप इस smart watch के लिए जा सकते हैं, और नहीं तो फिर आप मेरे रिव्यू वीडियो का वेट कर सकते हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि इसका जो एक्यूरेसी लेवल है वो कैसा है, battery life कैसा देखने के लिए मिलता है। ब्रांड सेवन डेज़ का battery life क्लेम करती है, बट इसको टेस्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा कुछ बग्स भी जो है हम इनिशियल इंप्रेशन में नोटिस किए हैं, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि इसमें रिंगटोन प्ले होता है जब कॉल आता है मेरे स्मार्टफोन पे, तो इसमें जो नोटिफिकेशन आता है उसके साथ रिंगटोन कभी-कभी प्ले होता है और कभी-कभी नहीं प्ले होता है। तो इसी तरीके का और भी कुछ बग्स हो सकता है जो हम नोटिस करेंगे और उसके बाद आपके साथ डिटेल रिव्यू में शेयर करेंगे। बाकी अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, बाय बाय।